भारत माता की, भारत माता की, करणा टका के राजपाल, स्री थावर्चन गहलोजी, मुख्य मंत्री, स्री बसवराज, मुंबई जी, केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी, स्री भगवन्थ खुबाजी, करणा टका सरकार के मंत्री गण, साउसर्ट, एवं विधाय गण, और विशाल संख्या में, हमें आशिरवाद देने के लिए आये हुए, मेरे प्यारे भाई और बेहनों, करणा टकादा, इल्ला, सहोधरा, सहोधरी आरिगे, नन्ना बंदाने गड़ो, जहां जहां मेरी नजर पहुंचती है, लोग ही लोग नजर आते हैं, हैली पेड़ भी चारों तरफ से भड़ा पड़ा है, और यहां भी, मैं पीछे देख रहा हूँ चारों तरफ, इस पेंडोल के बार, हजारों लोग दूप में खड़े हैं, आपका यह प्यार, आपके यह आशिरवाद, हम सब की बहुत बड़ी ताकत हैं, साथियों, यादगीर, एक सम्रद्य इतिहास को संजे हुए हैं, रट्टी हल्ली का प्राचिम किला, हमारे अतीत, हमारे पुर्वजों के सामर्थ का प्रतीक है, हमारी परंपरा, हमारी संस्कृति, और हमारी विरासत से जुड़े अनेक आउंफ, अनेक स्थान, हमारे शेत्र में मौजूद है, यहाँ उस सुरापूर रियासत की धरोहर है, जिसे महान राजा वेंकटपा नायक ने, अपने स्वराज और सुसासंते देश में विख्यात कर दिया था, इस धरोहर पर हम सभी को गर्व है, भाई और बहनों, मैं आज करना टका के विकास से जुड़े, हजारो करोड रुपे के प्रोजेक्स, आपको सौंपने और नए प्रोजेक्स की शुरुवात करने आया हूँ, अभी यहां पानी और सड़क से जुड़े, बहुत बड़े प्रोजेक्स का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है, नारणपूर, लेप, बैंक, कैनाल के विस्तार और आधुनी करन से यादगीर, कलबुर्गी और विजयपूर जिले के लाखों कितानों को सीधा सीधा लाब होने वाला है, यादगीर विलेज मल्टी वोटर सप्लाई स्कीम से भी, जिले के लाखों परिवारों को पीने का साफ पानी मिलने वाला है, सूरत चेन्नई एकनमिक कोरिडर का जो हिस्सा करनाटका में पढ़ता है, उस पर भी आज काम शुरू हुआ है, इस से यादगीर, राइचूर और कल बुर्गी सही, इस पूरे छेत्र में ईज अप लिविंग भी बढ़ेगी, और यहाँ उद्यमों को, रोजगारों को भी बहुत बल मिलने वाला है, विकास के इन सभी प्रोदेश के लिए, यादगीर के, करनाटका के, सभी लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई, मैं बुम्माई जी की और उनकी पुरी टीम को भी बहुत बढ़ाई देता हूँ, जिस प्रकार उत्तर करनाटका के विकास के लिए, तेजी से काम हो रहा है, वो सरानिय है। भायों और भेनों, भारत की आजहादी के पचतरवत पूरे हो चुके हैं। अब देश अगले पचीस वरसों के नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए आगे बढ़ रहा है। ये पती साल देश के प्रतेग व्यक्ति के लिए अमरित काल है, प्रतेग राज्य के लिए अमरित काल है, इस अमरित काल में हमें विक्सित भारत का निर्मान करना है। भारत विख्सित तब हो सकता है जब देश का हर नागरी, हर परिवार, हर राज्य इस अभियान से जुड़े भारत विख्सित तब हो सकता है जब खेत में काम करने वाला किसान हो या फिर उद्जोगों में काम करने वाला स्रमी सभी का जीवन बहतर हो भारत विख्सित तब हो सकता है जब खेत में फसल भी अच्छी हो और फैक्टरियों का भी विस्तार हो और साथियों ये तभी संभव है जब हम बीते दसकों के खराब अनुभवों गलत नीती रणदिती से सीखे उन्हें फिर से दोहराने से बचे हमारे सामने यादगीर का उत्तर करनाटका का उदान है इस ख्षेत्र का सामर्थ किसी से कम नहीं है इस सामर्थ के बावजूद ये ख्षेत्र विकास की यात्रा में बहुत पीछे रह गया था पहले जो सरकारे थी उसने यादगीर सही अने एक जीलों को पिछडा गोशित कर अपनी जिम्मेदारी से हाथ धो दिये थे इस ख्षेत्र के पीछे रहने का करण क्या है यहां का पिछडा पन कैसे दूर होगा इस पर पहले की सरकारों ने न सोचने के लिए समय निकाला मेहनद करना तो दूर की बात रही जब सड़क बिजली और पानी जैसे इंफ्रास्रेक्टर पर निवेश करने का समय था तब उस समय जो दल सरकारों में थे उन दलों ने वोट बैंक की राजनीती को बढ़ावा दिया इस जाती उस मत मजहब का वोट पक्का वोट कैसे बन जाए हर योजना हर कारकम को इसी दाइरे में बात करके रखा इसका बहुत बड़ा नुक्षान करना टका ने उठाया इस हमारे पूरे क्षेत्र ने उठाया आप सब मेरे भाईयों बहनों ने उठाया साथियों हमारी सरकार की प्रात्विक्ता बोट बैंक नहीं है हमारी प्रात्विक्ता है विकास विकास और विकास 2014 में आप सब ने मुझे आशिरवाद दिये मुझे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सोपी मैं जानता हूँ कि जब तक देश का एक विकास के पैमाने पर पीछा रहेगा तब तक देश विक्षित नहीं हो सकता इसलिए जिनको पहले की सरकार ने पिछणा गोशित किया उन जिलों में हमने विकास की आकांच्छा को प्रुटसाहित किया हमारी सरकार ने यादगीर सहीद देश के सो से अधिक ऐसे जिलों में आकांची जिला कारकम शुरू किया हमने इन जिलों में सुसासन पर बल दिया गुड़ गवनत पर बल दिया विकास के हर पैमाने पर काम शुरू किया यादगीर सहीद सभी आकांची जिलों को इसका लाब भी मिला है आज देखिए यादगीर ने बच्चों का शत प्रतिशत टिका करन कर दिखाया है यादगीर जिले में कुपोशित बच्चों की संख्या में बहुत कभी आई है यहां के सत प्रतिशत गाउं सडकों से जुड़ चुके हैं ग्राम पंचायतों में डिजीटल सेवाए देने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर है सिक्षा हो स्वास्त हो कनेक्टिविटी हो हर प्रकार से यादगीर जिले का प्रदसन टॉप टैन आकांग्छी जिलों में रहा है और इसके लिए मैं यादगीर जिले के जनप्रतिनीजियों को यहां के डिस्टिक एडमिस्टेशन की टीम को मेरी तरफ से बहुत-बहुत बदाई देता हूँ आज यादगीर जिले में नए उद्योग आ रहे हैं केंद्र सरकार ने यहां फार्मा पार्की स्विकृति भी दे दी है भाई और भेनों बॉर्टर सिकूरिटी एक ऐसा विशह है जो 21 सदी के भारत के विकास के लिए बहुत जरूरी है भारत को विक्सीद होना है तो बॉर्डर सिकूरिटी, कोस्टल सिकूरिटी, इंटर्नल सिकूरिटी के तरह ही बॉर्टर सिकूरिटी से जुड़ी चुनोतियों को भी समाप्त करना ही होगा डबल इंजिन की सरकार सुभीधा और संचय की सोथ के साथ काम कर रही 2014 में जब आपने हमें आउसर दिया तम 99 ऐसी सिंचाई पर योजनाए थी जो दसकों से लटकी हुई थी आज इने मैं से 50 के करीब योजनाए पूरी हो चुकी है हमने पुरानी योजनाओं पर भी काम किया और जो संसादन हमारे पास पहले से थे उनके विस्तार पर भी बल दिया करनाट का मैं भी ऐसे अनेक प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है नदियों को जोड कर सुखा प्रभाविर छेत्रों तक पानी पहुचाया जा रहा है नारायनपुरा लेप बैंक कैनल सिस्टिम का विकास और विस्तार भी इसी निती का हिस्सा है अब जो नया सिस्टिम मना है जो नई तकनीक इसमें जोड़ी गई है इससे साड़े चार लाग हेक्टर भुमी सीन्चाय के दायरे में आएगी अब कैनाल के आखरी छोड़ तक भी परियाप्त पानी परियाप्त समय के लिए आप आएगा साथियों आज देश में पर ड्रॉप मौर क्रॉप पर माइक्रो इरिगेशन पर अभुद्पुर्वबल दिया जा रहा है बीते छे साथ सालों में सतर लाग हेक्टर भुमी को माइक्रो इरिगेशन के दायरे में लाया गया है करना टका में भी इसको लेकर के बहुत अच्छा काम हुआ है आज करना टका में माइक्रो इरिगेशन से जुड़े जिन प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है उससे पांच लाग हेक्टर भुमी को लाब होगा डबल इंजिन सरकार भूजल के स्तर को उपर उठाने के लिए भी बड़े स्तर पर काम कर रही है अटल भूजल योजना हो अम्रिज सरोवर अभियान के तर हर जिले में पचरतर तालाब बनाने की योजना हो या फिर करनाट का सरकार की अपनी योजना है इसे जलस्तर बनाए रखने में मदद मिलेगी भाई और भेनों डबल इंजिन सरकार कैसे काम कर रही है इसका बहतरी नुदाहरान जल जीवन मिशन में भी दिखता है साड़े तिन साल पहले जब में मिशन शुरू हुआ था तब देश के अठारा करोड ग्रामिन परिवारों में से सिर्फ तीन करोड ग्रामिन परिवारों के पास नल कनेक्शन था आज देश के लगबक यहां करा याद रखना हम जब सरकार में आये थे तब तीन करोड घरों में आज देश के लगबक ग्यारा करोड ग्रामिन परिवारों के गरों में नल से जल आने लगा है यानि हमारी सरकार ने देश में आट करोड नए ग्रामिन परिवारों तक पाइप से पानी पहुंचाया है और इसमें करना टका के भी 35 लाग ग्रामिन परिवार शामिल है मुझे खुशी है कि यादगीर और राइचूर में हर घर जल की कवरेच करना टका और देश की कुल आउसत से भी अधिक है और जब नल से जल घर में पहुंचता है न तो माता ये बहने मोदी को भरपूर आशिरवाद देती है हर दिन जब पानी आता है मोदी के लिए उनके आशिरवाद बहने शुरू हो जाते आज जिस योजना का सिला न्यास हुआ है उससे यादगीर में घर घर नल से जल पहुंचाने के लक्ष को और गती मिलेगी जल जीवन मिशन का एक और लाब मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ एक स्टड़ी में सामने आया है कि भारत के जल जीवन मिशन की वज़े से हर साल सवा लाख से अधिक बच्चों का जीवन हम बचा पाएंगे आप कलपना कर सकते हैं सवा लाख बच्चे प्रती वर्ष मोत के मुख में जाने से बच जाते हैं तो इश्वर भी तो आथिरवाद देता है साथियो जनता जनार्दन भी आथिरवाद देती साथियों दूसीत पानी की वज़ा से हमारे बच्चों पर कितना बड़ा संकट था और अब कैसे हमारी सरकार ने आपके बच्चों का जीवन बचाया है भाई और बहनों हर घर जल अब्यान डबल इंजिन सरकार के डबल बेनिफिट का भी उदार है डबल इंजिन याने डबल बेलफेर डबल तेजी से विकास करनाटका को इससे कैसे लाब हो रहा है आप लोग तो भली बाती जानते हैं केंद्र सरकार किसानों के लिए पी-एम किसान सम्मान निती योजना के तहत 6,000 रुपिया देती हैं वहीं करनाटका सरकार इसमें 4,000 रुपिया और जोड़ती हैं ताकि किसानों को डबल लाब हो यहां यादगीर के भी लगबग सवा लाग किसान परिवारों को भी पी-एम किसान सम्मान निती के लगबग धाई सो करोड रुपिये मिल चुके हैं साथियो केंद्र सरकार नई राष्ट्रिय शिक्षा निती लाई हैं वहीं करनाटका सरकार विद्या निती योजना से गरीब परिवारों के बच्चों की अच्छी शिक्षा में मदद कर रही हैं केंद्र सरकार महामारी और दूसरे संकोटों के बावजूद तेज विकास के लिए कदम उठाती हैं वहीं राज्य सरकार इसका लाब उठाते हुए करनाटका को देश का देश में निवे सको की पहली पसंद मढ़ाने के लिए आगे बढ़ रही है केंद्र सरकार बुनकरों को मुद्रा युद्रा के तहट मदद देती हैं वहीं करनाटका सरकार महामारी के दौरान उनका रन माप करती हैं और उन्हें आर्थिक सहायता भी देती हैं तो हुआना डबल इंजीर का यानि डबल मेरिफिट साथ क्यों आजादी के इतने वर्षों बाद भी अगर कोई व्यक्ति वंचीत है कोई वर्ग वंचीत है कोई छेत्र वंचीत है तो उस वंचीत को हमारी सरकार सबसे ज़्यादा वर्यता दे रही है और वंचीतों को वर्यता यह है हम लोगों के आं कार्य करने का राह है संकल्प है मंत्र है हमारे देश में दसकों तक करोडों छोटे किसान भी हर सुक्स विदा से बंचीत रहे सरकारी नीतियों में उनका ध्यान तक नहीं रखा गया आज यही छोटा किसान देश की कर्शी नीति की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है आज हम किसान को मशीनों के लिए मदद दे रहे हैं ड्रोन जैसी आधुनिक टेक्नोलोजी की तरफ ले जा रहे हैं नेनो यूरिया जैसी आधुनिक खाद उपलब्द करा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ प्राकृति खेती को भी प्रोसाहिद कर रहे हैं आज छोटे किसान को भी किसान क्रेडिट कार दिये जा रहे हैं छोटे किसान फिर भूमी हिन परिवारों को अतिरीक्त आये हो इसके लिए पशु पालन मचली पालन मदुद्ध कि पालन उसके लिए भी मदद दी जा रही हैं भाई और भेनों आज जब मैं यादगीर आया हूँ तो करणा टका के परिश्रम किसानों का एक और बात के लिए भी आभार व्यक्त करूंगा एक छेत्र दाल का कटोरा है यहां की दाले देश भर में पहुंचती है बीते साथ आठ वर्षों में अगर भारत ने दालों के लिए अपने विदेशी निर्भरता को कम किया है तो इसमें उत्तर करणा टका के किसानों की बहुत बड़ी भूमिका है केंद्र सरकार ने भी इन आठ वर्षों में किसानों से 80 गुना अधिक दाल MSP पर खरीदी 2014 से पहले जहां दाल किसानों को कुछ सो करोड रुपिये मिलते थे वहीं हमारी सरकार ने दाल वाले किसानों को 60 हजार करोड रुपिये दिये हैं अब देश खाज दे तेल में आत्मन निर्भरता के लिए भी विशेथ अभ्यान चला रहा है इसका अलाब भी करना टका के किसानों को जरूर ढ़ाना चाहिए आज बायो फ्योल इथेनौल के उत्पादन और उप्योग के लिए भी देश में बहुत बड़े स्तर पर काम चल रहा है सरकार ने पैट्रोल में इथेनौल की ब्लेंडिंग का लक्ष भी बढ़ा दिया है इससे भी करना टका के गन्ना किसानों को बहुत लाब होने वाला है साथियो एक और बड़ा अबसर अध दुनिया में पैदा हो रहा है जिसका अलाब करना टका के किसानों विशेश रुप से छोटे किसानों को जरूर होगा भारत के आगरे पर सयुक्त राष्ट्रे ने उनियाटे अन्नेशन दे इस वर्ष को इंटरनेस्ट्रेल येर अप मिलेट गोशित किया है करना टका में ज्वार और रागी जैसे मोटे अनाज की बहुत पैदावर होती है अपने इस पौश्टिक मोटे अनाज की पैदावर बढाने और इसे विश्व भर्में प्रबोट करने के लिए डबल इंजिन सरकार प्रतिबद्ध है मुझे भी स्वास है कि करना टका के किसान इसमें भी अग्रणी भूमी का निभाएंगे भावियों और बहनों उत्तर करना टका की एक और चुनोती को हमारी सरकार कम करने का प्रयास कर रही है ये चुनोती है कनेक्टिविटी की खेती हो उद्योग हो या फिर परियतन सभी के लिए कनेक्टिविटी उतनी ही जरूरी है आज जब देश कनेक्टिविटी से जुड़े इंफ्रासेक्टर पर बल दे रहा है तो डबल इंजिन सरकार होने के कारण करनाटका को भी इसका अधिक लाब मिल पा रहा है सूरत चिन्नई एकनोमिक कोरिडोर का लाब भी नौर्थ करनाटका के एक बड़े हिस्से को होने वाला है देश की दो बड़े पौर्ट सिटी के कनेक्ट होने से इस पूरे खेत्र में नए उद्योगों के लिए संभावनाय बनेगी नौर्थ करनाटका के परियटक सलो तीर्थों तक पहुंचना भी देश वास्यों के लिए आसान हो जाएगा इससे यहां युवाओं के लिए रोजगार और स्वरोजगार के हजारों नए अवसर बनेंगे इंफ्रास्ट्रक्टर और रिफर्म पर डबल इंजिन सरकार के फोकस के कारण करनाटका निवेशकों की पसंद बन रहा है भविश्च में ये निवेश और बढ़ने वाला है क्योंकि भारत में निवेश को लेकर पुरी दुनिया में उत्सा है मुझे विश्वास है कि नौर्ट करनाटका को भी इस उत्सा का भरपूर लाब मिलेगा इस छेत्र का विकास सब के लिए सम्रुद्ध लेकर आए इसी कामना के साथ फिर एक बार इतनी बड़ी तादाज में आकर के हमें आशिरवाद देने के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ और इस अनेक अनेक विकास की योजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद